नमस्कार दोस्तों, एक और नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम कंपेयर करेंगे कि डिस्काउंट Brokerage जो फर्म है ज़ेरोधा और upstox, दोनों में से हमें अपना अकाउंट किस में ओपन करना चाहिए। तो देखिए, अगर आपको डिलीवरी करनी है सिर्फ तो आपको कौन सी फर्म में अकाउंट ओपन करना है, और आपको इंट्राडे करना है तो आपको कौन सी फर्म में अकाउंट ओपन करना है, और अगर आपको दोनों ही काम करने हैं तो आप किस में अपना अकाउंट ओपन करें, ये सारी बातें आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो देखिए, जैसे कि आपको पता है ज़ेरोधा का अकाउंट ओपनिंग चार्ज है तीन सौ रुपये और ये अकाउंट मेंटेनेंस का चार्ज आपसे तीन सौ रुपये ही लेते हैं। इंट्राडे में आपसे ये Brokerage चार्ज करते हैं zero point zero three percent और डिलीवरी में आपसे Brokerage जीरो लेते हैं। तो क्या ये सच में यही चार्ज लेते हैं या इसके अलावा भी कुछ है? तो जैसा कि आपको पता है कि डिलीवरी ज़ेरोधा पर जीरो है, तो इसका मतलब अगर आप कोई भी शेयर डिलीवरी में ख़रीद के रखते हैं और उनको सेल करते हैं तो आपको कोई भी Brokerage चार्ज नहीं देना होगा, जो सेबी के चार्जेस वगैरह हैं वो ही देने होंगे। और अगर upstox की बात करें तो ये अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल फ्री करते हैं और अकाउंट मेंटेनेंस का ये भी सेम चार्ज करते हैं। इंट्राडे में ये 0.5% चार्ज करते हैं, बल्कि आपको ज़ेरोधा 0.3% चार्ज करता है। उसका भी कारण है क्योंकि ये आपको मार्जिन ज़्यादा देते हैं। अगर आपको इंट्राडे करना है तो आपके लिए मार्जिन upstox में ज़्यादा मिलेगा। डिलीवरी में दिखा रहे हैं ये आपको जीरो चार्ज करते हैं, बट ऐसा नहीं है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसा कि आपको पता है ये डिलीवरी आपको जीरो दिखा रहे हैं, बट इन्होंने कहीं पर भी यहाँ मेंशन नहीं किया है कि ये डिलीवरी में चार्ज करते हैं। बट upstox आपको एटीन रुपी प्लस जीएसटी डिलीवरी में सेल ऑर्डर पर चार्ज करता है, चाहे आप उस कंपनी का एक शेयर बेचें या दस शेयर बेचें या सौ, आपको अठारह रुपये प्लस जीएसटी देना ही है। और ये इंट्राडे में आपसे बीस रुपये चार्ज करते हैं। अगर मैक्सिमम आपका Brokerage जो आपसे लेंगे पर डे में पर कंपनी के लिए वो बीस रुपये ही होगा। और अगर आपका ऑटो स्क्वायर ऑफ होता है, जैसे कि upstox ऑटो स्क्वायर ऑफ कर देता है तीन बज के दस मिनट पे, तो अगर तीन बज के दस मिनट पे आपने इंट्राडे में कोई भी ऑर्डर सेल या बाय करना है तो आपका ऑटो स्क्वायर ऑफ होने पर ये बीस रुपये प्लस जीएसटी चार्ज करेंगे, जो कि तेईस रुपये कुछ पैसे होता है। और आपको ये मार्जिन ज़्यादा देते हैं इंट्राडे में। तो अगर आपको इंट्राडे करना है सिर्फ और ऑटो स्क्वायर ऑफ से आप बच सकते हैं तो आपके लिए बेस्ट है upstox. और अगर आपको डिलीवरी में करना है तो आपको डिलीवरी के लिए ज़ेरोधा को प्रेफर करना चाहिए। उसकी वजह मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, जैसे कि आपको दिखा रहे हैं ये डीमेट ट्रांजैक्शन चार्ज के नाम पर आपसे अठारह रुपये प्लस जीएसटी चार्ज करते हैं, जो कि आपसे ज़ेरोधा नहीं करता है। देखिए सेल साइड पे आपको दिखाया है आठ अठारह रुपये पाँच पचास पैसा पर स्क्रिप्ट ये चार्ज करते हैं, जो कि ज़ेरोधा आपको जीरो चार्ज करता है। तो अगर आपको डिलीवरी में ऑर्डर परचेस करने हैं और सेल करने हैं सिर्फ, तो आप ज़ेरोधा में अपना अकाउंट ओपन कराएं, क्योंकि ज़ेरोधा में आपके लिए डिलीवरी में सबसे बेहतर रहेगा, पर वो आपके लिए इंट्राडे में इतना मार्जिन नहीं देता। और आपके पास अगर फंड की कोई कमी नहीं है और आपको मार्जिन नहीं चाहिए ज़्यादा, तो आप ज़ेरोधा में अपना अकाउंट दोनों ही काम के लिए ओपन करा सकते हैं। और अगर आपको सिर्फ इंट्राडे करना है और आपको मार्जिन ज़्यादा चाहिए तो आप upstox में अपना अकाउंट ओपन करा सकते हैं, क्योंकि अकाउंट भी फ्री ओपन होगा और आपका मेंटेनेंस सेम रहेगा और आपको इंट्राडे में मार्जिन ज़्यादा मिलेगा। पर अगर आप डिलीवरी करेंगे तो आपको ये अठारह रुपये प्लस जीएसटी चार्ज पड़ेगा। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो ज़ेरोधा upstox से बेहतर है, सिर्फ आपके लिए मार्जिन ही वहाँ पर कम है, लेकिन zerodha upstox से बेहतर है। बाकी जो चार्ज होते हैं, सेबी का चार्ज होता है या स्टाम्प ड्यूटी होती है, जीएसटी होती है, वो सभी जगह सेम मिलेगी, चाहे ज़ेरोधा हो या upstox हो या एंजल हो या कोई भी हो, सब जगह सेम रहेगी। तो अगर आपको अपना अकाउंट ओपन करना है तो पहले आप ये डिसाइड कर लें कि आपको क्या करना है। अगर आप दोनों ही काम करने हैं और आपको मार्जिन नहीं चाहिए तो आप ज़ेरोधा में अपना अकाउंट ओपन कराएं, और अगर आपको मार्जिन चाहिए और आपका डिलीवरी नहीं करना है आपको ज़्यादा, तो आप upstox में अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। या फिर आपको दोनों ही काम करने हैं तो आप दोनों फर्मों में अकाउंट ओपन कर सकते हैं। डिलीवरी के लिए ज़ेरोधा प्रेफर करें और इंट्राडे के लिए upstox प्रेफर करें, तो आप दोनों ही जगह अपना अकाउंट ओपन करा सकते हैं। पर बट अगर आप नए हैं मार्केट में तो आप ज़ेरोधा में अपना अकाउंट ओपन कराएं और वहां पर डिलीवरी और इंट्राडे दोनों का ही इस्तेमाल करें। बट नए लोगों के लिए इंट्राडे इतनी जल्दी नहीं करना चाहिए जब तक आपको मार्केट का पूरा ज्ञान ना हो। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें इंट्राडे ज़ेरोधा तीन गुना आपको मार्जिन देता है आपके अमाउंट का, बल्कि आपने देखा upstox में आपको सात गुना अमाउंट देता है, तो वहाँ पर आपको चार गुना का फ़र्क पड़ता है, फोर टाइम्स आपको कम मिलेगा मार्जिन। बट इससे दिक्कत नहीं है, दिक्कत यहाँ पर है कि अगर आप करना क्या चाह रहे हैं मार्केट में, आपको प्रॉफिट से मतलब है, इससे मतलब नहीं है कि आपको कौन ज़्यादा लालच दे रहा है। ज़्यादा लालच भी अच्छी चीज़ नहीं है, जितना ज़्यादा मार्जिन लेंगे वो आपके लिए भी नुकसानदायक साबित हो सकता है। अगर आपको लॉस होगा तो लॉस भी आपके मार्जिन के हिसाब से ज़्यादा होगा, क्योंकि आपने हज़ार रुपये के बदले सात हज़ार रुपये का अमाउंट लगा रखा होगा, तो जाहिर सी बात है आपको सात हज़ार पे लॉस होगा। तो इसलिए आप ज़ेरोधा प्रेफर कर सकते हैं अगर आपको अच्छा लगता है। सर्विसेज लगभग सेम है दोनों की, बल्कि ज़ेरोधा में कुछ फीचर्स और अच्छे भी हैं। upstox में भी कुछ सर्वर की दिक्कत जल्दी नहीं आती है, ज़ेरोधा में थोड़ा लोगों की ज़्यादा अकाउंट हैं, इस वजह से थोड़ा सा सर्वर की ऐप क्रैश वगैरह ज़्यादा हो जाती है, दिक्कत आ जाती है मार्केट पे जब ज़्यादा लोड रहता है। बाकी आप दोनों में से कोई भी ऐप ले सकते हैं जो आपको अच्छी लगे। लिंक आपको upstox का मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से भी अकाउंट ओपन करा के हेल्प कर सकते हैं।
और आपको वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आप अपने दोस्तों को ये वीडियो शेयर कर सकते हैं जिन्हें इन दोनों Brokerage के बारे में जानकारी लेनी है या इन्हें कंपेयर करना है तो। धन्यवाद दोस्तों।